कि पिता जी पिता जी आप क्यो रू रहे हैं क्या हुआ और भेढ़ी रोजह बहिर प्या COP क्यों हुआ गया ना के बहिती आपकी विदाई हो रही है इसलिए आम रो रहे हैं थे की पीटा जी यी विदाई क्या होती मिजह बताओ ना बेटी तुम्हारी शादी हो चुकी है अब। हमेश्या के लिए जवाही राजा के साथ रहना होगा तो ये जवाही राजा है पिता जीपिता जी ये जवाही राजा क्या होते हैं जुवाई राजा बेटी पती देव होते हैं अच्छा तो ये मेरे पती देव है पर ये रो क्यों नहीं रहें आफिए पतिदेव आप नहीं है आज तो मेरी विदाई हो रही है ना औरे मैं तो यह कि ओ करें से श approach कर अच्र फिल्वी रो रहा हूं अब लिक के था मेरी व्यर्वर जरूरी है है पतिदेव आप क्यों नहीं है आप भी रो आ है है ना वे आप को नहीं है कर टूट further वो क्यों रोएंगे, तुम तो इनके साथ दाले ही हो, हम तो इतलिये लो रहे हैं, तुम हमें थोड़ कर जा रही हो भाईया भाईया, मैं कितने दिनों के लिए जा रही हूँ बेती, तू सदा के लिए अपने पती के साथ जा रही है, सदा सदा के लिए अपने सस्राल में रहने के लिए अपने पती देव के साथ जा रही है अले मेरी प्याली दीदी तुम्हे वहां तो तुर के रूप में पितादी मिलेंगे और बेती तुम्हे वहां पे सास के रूप में मा मिलेगी मा अच्छा तो अब मैं सब समझ गई पिताजी और वहां मुझे भाया के रूप में ये जवारी राजा मिलेंगे जो मुझे अपने साथ ले जा रहे है है ना मैं तुम्हारा बैया नहीं हूँ पती हूँ पती पिता जी इसको जल्दी से मेरे साथ विदा करवा आपको पता है ये डॉली वाली गाड़ी मैंने पांच बजे तक बुक की हुई है इसके बाद मेरा डबल किराय लगेगा क्यों म आपको भी साथ ले चलो हम सब मिलके एक साथ चलते हैं अपना कौंछा किलाया लगले है नहीं बेटी तुझे एकेले को ही जाना पड़ेगा चलो अब गारी में बैटू अच्छा तो ठीक है पिताजी ले जा रही हूं बाए चलो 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 देर हो रही है बाए बाए बाएव जाना को ड्याही है जा अब एंची लुझे किले को लाही हैं ब़ा हर्टे लें करो और दामाना के ले टिलकेल बाए़ प्रियन के लिएक्सा रहा हैसार से ले लिएकाल मैं रियू जब ओिया है लेगा हम आलो आ हो अरे मेरी गुलाबो, शर्मा क्यों रही हो? शर्माओ मत, आउ मेरे पास बेठो. नहीं जी, मैं नहीं बेठोंगी, मेरे पीटा जी कहा रहे थे कि बेटा, किसी भी पराई मर्द के पास नहीं बेठना. इसलिए मैं आपके पास नहीं बैठूंगी आपको जो कुछ कहना है न आप वहीं से कह दीजिए मैं सुन रही हूँ अरे मैं पराया मर्द नहीं हूँ तुम्हारा पती परमेश्वर हूँ समझी समझ गई जी चला फिर बैठ जा शर्मा मत हा तो बोलो आप क्या कह रहे थे अरे गुलबो आज हमारी सुहाग रात है सुहाग रात सुहाग रात ये सुहाग रात क्या होती है जी अरे गुलबो ये दो दिलों का मेल होता है मेल क्या कहो मेल होता है तो एक काम करिए जी, आप भी नहा लीजिए और मैं भी नहा लेती हूँ साबुन से, फिर दोनों की दिल का मैल उतर जाएगा ये बगवान, ये कैसी बीवी पल्ले बांदी तुने, तु ऐसे कर, तु यहाँ सोजा, मैं बार जाके सोजाता हूँ नहीं नहीं जी, एक काम करते हैं, आप यहाँ सोजाएए और मैं बाहर जाके सोजाती हूँ नहीं नहीं, मैं तो बार ही सोजाता हूँ, तुम सोओ यहाँ पे नहीं नहीं जी, आप रुक जाएए ना एक बात कहूं आपसे मैं सासु मा को बुला लूँ यहां पे मुझे न अकेले सोने में डर लगता है इसलिए हम दोनों सास बहु एक साथ सो जाएंगे सो तुम सासु मा के साथ सो